नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। मिर्ची बाबा पर मुरैना में हमला हो गया है। कुछ लोगों ने उनकी गाड़ी को रोककर उनके साथ जमकर मारपीट की और उनके शिष्य उनके साथ थे जिनके साथ मारपीट हुई है। उनकी गाड़ी को कुछ लोगों ने रोक लिया, मारपीट शुरू कर दी। मिर्ची बाबा को गंभीर चोटें भी आई हैं और हमले के बाद बाबा हाईवे पर चक्का जाम करने जाने लगे तो पुलिस ने उन्हें टांगा टोली कर गाड़ी में डाल दिया। बता दें कि मिर्ची बाबा पिटाई के बाद कांग्रेस जिला अध्यक्ष दीपक शर्मा के आवास पर पहुंचे। वहां पर वह रोए भी। उन्होंने कहा कि मुरैना हाईवे पर गुंडों ने मेरी गाड़ी रोक ली, पेट्रोल डालकर आग लगाने की कोशिश की। वहां कुछ, वहां कुछ लोगों ने उन्हें बचा लिया। मेरे तीनों फोन ले गए, एक बच्चे की आंख फूट गई, यानी उनके एक शिष्य की आंख फूट गई। उन्होंने ये कहा कि मैं गौ माता की लड़ाई लड़ता रहूंगा, केवल गौ माता की आवाज़ उठाने पर मेरे साथ गुंडों ने ऐसा किया है। कट्टे और रिवॉल्वर लेकर आए थे, भले आज मेरी मौत हो जाए, मैंने किसी के साथ बुरा नहीं किया है। ये बयान है मिर्ची बाबा का। बता दें कि एक दिन पहले उन्होंने ये घोषणा की थी कि देवरी गौशाला के पास नेशनल हाईवे पर वह जाम लगाएंगे, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का पुतला दहन करेंगे। उनके कार्यक्रम के तहत पुलिस मौके पर पहुंच गई थी और उसके पहले ही ये हादसा, ये हमला उनके ऊपर हुआ है। इस पर कांग्रेस की भी प्रतिक्रिया, कांग्रेस नेताओं की भी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। कांग्रेस जिला अध्यक्ष ने कहा कि ये भाजपाइयों का काम है, बाबा को सिविल लाइन थाना पुलिस ले गई है, वो कहाँ ले गई है इसका भी पता नहीं चल रहा है। तो ये पहली बड़ी खबर Madhya Pradesh से, मिर्ची बाबा के ऊपर मुरैना में हमला हुआ। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। Madhya Pradesh की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती का एक बयान सामने आया, जिसके बाद Madhya Pradesh के सियासी गलियारों में हलचल मच गई। पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने ये कहा है कि 2000, 2024 में वह लोकसभा का चुनाव लड़ेंगी। वह लोकसभा का चुनाव लड़ने का दावा कर रही हैं। उनके इस बयान के बाद फिर से राजनीति में हलचल मच गई है। कांग्रेस ने भी मौके का फायदा उठाकर उनका समर्थन किया है। छतरपुर में मीडिया से बात करते हुए उमा भारती ने ये कहा कि सरकार मैं बनाती हूँ, चलाता कोई और है, मेरे साथ यह दुखद संयोग होता रहा है। उन्होंने कहा कि केन बेतवा परियोजना का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि योजनाएं लाती हूं मैं हूं और कोई मेरा नाम नहीं लेता। जब ललितपुर सिंगरौली रेल परियोजना की आधारशिला रखी गई तब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी और मैं भाजपा से बाहर थी, तब भी ना तो कांग्रेस ने और ना ही भाजपा ने उनका नाम लिया। अब अगर केन बेतवा लिंक परियोजना की आधारशिला भी रखी जाएगी तो उन्हें प्रोटोकॉल के तहत मंच पर जगह भी नहीं मिलेगी, क्योंकि वह ना तो सांसद हैं और ना ही विधायक हैं। आगे उन्होंने ये कहा कि आने वाला लोकसभा चुनाव 2024 का लोकसभा चुनाव वह लड़ेंगी। उन्होंने कहा था कि 2019 का चुनाव मैं नहीं लड़ूंगी, लेकिन ऐसा उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा था कि वो आगे कोई भी चुनाव नहीं लड़ेंगी। तो क्या ये उमा भारती की तरफ से एक संकेत है कि आने वाला लोकसभा चुनाव 2024 का वह लड़ने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। वो कहां से लड़ेंगी इस बात का उन्होंने जिक्र नहीं किया, इस बात को उन्होंने टाल दिया, लेकिन यह उन्होंने संकेत दे दिया है कि लोकसभा 2024 का चुनाव वह लड़ने वाली हैं।